नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिनव सिंह और आप सभी का स्वागत है goalyaan पे। और आज से आपकी o level की जो लड़ाई है वो शुरू हो चुकी है और जो भी इस लड़ाई में शामिल होना चाहते हो तो आज से मेरे साथ जुड़ जाना o level के लिए, क्योंकि आप लोगों ने बहुत भारी डिमांड किया था और मैं आप सबके भारी डिमांड पे आज o level की पहली क्लास में लेके आ चुका हूँ। o level की जो पहली क्लास है वो o level paper 1, जिसको m1 R5.1 के नाम से जाना जाता है। अच्छा, ये m1 क्यों कहा जाता है? m1 का मतलब दोस्तों मॉड्यूल, जो कि पहले भी आपको बता चुका हूं मैं, मॉड्यूल 1 मतलब पेपर 1 होता है। आर का मतलब रिवाइज्ड, कितनी बार ये बदल चुका है syllabus. रिवाइज्ड का मतलब बदला हुआ, कितनी बार बदला गया ये? पांचवी बार बदला जा चुका है। पॉइंट वन लिखने का मतलब एक बार इसका पैटर्न भी बदला, इसलिए 5.1। तो मॉड्यूल 1 रिवाइज्ड 5, जब पहली बार बदला syllabus तो रिवाइज्ड 1, रिवाइज्ड 2, रिवाइज्ड 3 ऐसे बन के ये R5 तक पहुंच गया है। और पहली जो पेपर है हमारा उसका syllabus है आईटी टूल्स और नेटवर्क बेसिक। अगर आपने ट्रिपल सी पढ़ा होगा तो एकदम वही वाला syllabus इसमें है जो ट्रिपल सी में था, लेकिन इसमें पेपर जो होगा वो अलग लेवल का होगा। कैसे होगा अब ये तो जानते हो आप, introduction to computer, operating system, word processing, spreadsheet, presentation. Word processing में राइटर आप पढ़ोगे, ठीक है, याद रखना, इसमें राइटर पढ़ोगे, इसमें स्प्रेडशीट में कैल्क, प्रेजेंटेशन में इंप्रेस, जो कि सब कुछ वही ट्रिपल सी वाला है, लेकिन उससे अलग क्यों हो जाता है ये? क्योंकि ये 200 मार्क्स का होगा, 100 नंबर लिखित होगा और 100 नंबर आपका प्रैक्टिकल होगा, ठीक है। अब प्रैक्टिकल में पूरा का पूरा आपको बता देंगे, वर्ड प्रोसेसिंग कुछ दे देंगे बनाओ, ज्यादातर स्प्रेडशीट का दे देंगे बनाओ, टेबल बनाओ, चार्ट बनाओ, प्रेजेंटेशन का दे देंगे ये बनाओ वो बनाओ, ये सब सारी चीजें भी दे देंगे आपको। इंटरनेट हो, ये ई गवर्नेंस, सोशल नेटवर्किंग सब कुछ रहेगा इसमें, फाइनेंशियल टूल्स और application, overview of future skills on cyber security, ये सब कुछ रहेगा। तो मार्क डिस्ट्रीब्यूशन जो हुआ है इस तरह से हुआ है, जो computer और ऑपरेटिंग सिस्टम 10 नंबर आएगा, वर्ड प्रोसेसिंग 20, स्प्रेडशीट 20, प्रेजेंटेशन 20 और ये वाला पार्ट 20 और ये 10, कुल मिला के 100 नंबर का होगा। लेकिन इसमें जैसे ट्रिपल सी में हम लोग मल्टी चॉइस पढ़ते थे, तो मल्टी चॉइस इसमें रहेगा, ट्रू फॉल्स भी रहेगा भाई, और ट्रू फॉल्स के अलावा फिलिंग द ब्लैंक्स भी रहेगा। तो इस अलग लेवल का पढ़ना होगा आपको। इसीलिए ये यूट्यूब पे मेरी पहली क्लास है और ये क्लास आपको यूट्यूब एप्लीकेशन दोनों जगह पे मिलेगी, लेकिन बाकी की जो क्लास है वो आपको एप्लीकेशन पे मिलेंगी। इसलिए आप लोग goalyaan एप्लीकेशन अभी के अभी डाउनलोड कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है भाई, वहां से डाउनलोड कर लो goalyaan और वहां से आप लोग पढ़ाई शुरू कर दो, ठीक है। अभी के अभी अगर आपको o level करना है।
तो ठीक है, ज्यादा विचार मत करो। तो चलते हैं, आज की क्लास शुरू करते हैं भाई। तो दोस्तों computer का परिचय सबसे पहले हम समझेंगे। computer क्या है? तो कह रहे computer शब्द की उत्पत्ति होती है लैटिन भाषा से। सबसे पहले हमें यह जानना जरूरी है कि लैटिन भाषा, क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं कि computer शब्द किससे बना, तो किस लैंग्वेज से लिया गया, तो लैटिन भाषा से लिया गया। उस शब्द का नाम था कंप्यूटेयर। जो कंप्यूटेयर था इसी से भैया बन गया अपना computer, जो कि ये लैटिन शब्द है कंप्यूटेयर, जिसका अर्थ होता है गणना करना। अब computer मशीन है, गणना करता है, यही सब चीज हमको जानना जरूरी है और ये लैटिन भाषा से लिया गया। इतना जाना आपने, ये आपको पूरा पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएगा एप्लीकेशन में, ठीक है। सारा इसका जो भी होगा सब पीडीएफ दे दिया जाएगा, आप नोट्स बना लेना, पेन कॉपी पे नोट्स भी बनाना जरूरी होगा, अपने हिसाब से बना लोगे तो बहुत ज़्यादा फायदे रहेगा। जो मैं समझा रहा हूँ उसको अच्छे से समझते चलो, नोट्स भी बनाते चलो, उसके बाद आपको पीडीएफ भी इसका मिल जाएगा, ठीक है। computer क्या है भाई, तो आपके सामने यही है computer, है ना। लेकिन computer के इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो हमारे काम को आसान बना देती है, गणना करना, बहुत सारे फाइलों को व्यवस्थित करना, ऐसे बहुत सारे काम computer में होते हैं। तो यहाँ पे दिया है कि प्राप्त प्रोसेस, संग्रहित अथवा प्रदर्शित क्षमता computer हार्डवेयर सॉफ्टवेयर दोनों का संयोजन होता है। इसमें हार्डवेयर भी होता है, सॉफ्टवेयर भी। आगे हम सब समझेंगे हार्डवेयर क्या है, सॉफ्टवेयर क्या है, इनपुट क्या है, आउटपुट क्या है, सारी चीजें हमें पढ़ना है, अभी बहुत कुछ पढ़ना है और computer की दुनिया काफी बड़ी है। तो अगर o level में क्या होता है कि आपको डिटेल्ड पढ़ना पड़ता है, ट्रिपल सी में भी डिटेल पढ़ना होता है, लेकिन o level को ज्यादा ही डिटेल्ड जरूरी है, तो उस दृष्टि से आपको डिटेल्स पढ़ना होगा। आगे समझते हैं, इतना तो आपने समझ लिया। जैसे आपके सामने ये दिख रहा है, ये कीबोर्ड है, ये आपका मॉनिटर है और ये है सीपीयू। सीपीयू मुख्य पार्ट होता है computer को, जो आजकल के computer हैं। हालांकि ये सब हम आगे पढ़ेंगे, पहले आज हम computer का इंट्रोडक्शन और इतिहास और मुख्य बातें समझेंगे। computer शब्दावली में कुछ टर्म्स यूज होते हैं, जैसे data, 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 data चर्चा होती रहती है। डेटा का मतलब यही होता है जो व्यवस्थित ना हो। हर चीज computer में डेटा के रूप में होता है। कुछ भी आप इनपुट कर रहे हो डेटा है, कुछ भी लिख रहे हो डेटा है, कुछ भी है सब डेटा है, ठीक है। जो कुछ भी है सब डेटा है, याद रखना, चाहे वो नंबर हो, वर्ड हो, शब्द हो, कुछ भी लिख रहे हो आप डेटा है। प्रोसेसिंग क्या है? अब डेटा जो होता है, अभी तो डेटा ही है, नंबर लिख दिए, कुछ लिख दिए, उसके बाद वो प्रोसेस होगा, एक प्रक्रिया होता है। वो प्रोसेस जब हो जाता है उसके बाद सूचना में बदल जाता है वो। उसके बाद निर्देश की बात करें अगर, तो निर्देश मतलब इंस्ट्रक्शन, जो भी हम लिखते हैं computer को, भाई computer क्या जाने हम क्या, उसको कुछ नहीं पता भैया, वो तो एक मशीन है, जो कुछ भी हम लोग उससे करवाएंगे वही करेगा वो।
अगर हम कोई चीज़ इनपुट करेंगे तभी वो जानेगा ये इनपुट किया हमने। हम लिखेंगे एम तो समझेगा एम लिखा गया है। तो जो निर्देश हम लोग देते हैं उसको इंस्ट्रक्शन कहते हैं, निर्देश कहते हैं। और प्रोग्राम, जितनी चीज़ें कंप्यूटर में बनाई गई हैं, जितना सॉफ्टवेयर जो वर्किंग है, जो काम हो रहा है, सब के सब प्रोग्राम के दम पे ही काम होता है सारा चीज़। प्रोग्राम बहुत ज़रूरी है। निर्देशों का एक समूह होता है, कार्य करने के क्रम में कंप्यूटर को दिए जाते हैं। मतलब प्रोग्राम के बिना तो कुछ नहीं होगा आपका। आगे हिस्ट्री समझते हैं कंप्यूटर की, इतिहास क्या है। तो सबसे पहले अबैकस नाम का एक कंप्यूटर जो कि दुनिया में आया। अबैकस क्या था भैया? कुछ था नहीं, सिंपल सा ये था। ये डिवाइस कहते हैं चीन में इसकी शुरुआत होती पंद्रहवीं सदी में, पंद्रहवीं शताब्दी में इसकी शुरुआत होती है। अबैकस का मतलब था abundant beads addition and calculation utility system, बस यही था। एक इतना बड़ा जैसे लगा के बीच बीच में लोहे का छड़ लगा के उसमें मोतियों से, जैसे ये बीड्स मतलब मोती होता है, मोती ऐसे गोला गोला जो होता नहीं है लगा देते हैं। अभी अब गांव में पड़ा रहता है हमारे आज भी बच्चों के लिए, वही चीज था। ये कुछ था नहीं खास, लेकिन कहते हैं कि शुरुआत यहां से हुई। मैं इसको मानता भी नहीं कि चीन में शुरू हुआ होगा, मैं तो मानता हूं कि इंडिया में इससे पहले तो इससे अच्छे अच्छे डिवाइस रहे होंगे। क्यों आप सोच रहे होंगे ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि इंडिया अगर आप देखोगे दुनिया की नज़रों में, दुनिया वो दुनिया का इतिहास बताया जाता है कि दुनिया पहले बहुत पीछे थी, ऐसे ऐसे डेवलप हुआ सब कुछ, लेकिन इंडिया में सब पहले से आगे था। इंडिया में पहले से नवग्रह था, इंडिया में पहले से सोलर सिस्टम के बारे में कॉन्सेप्ट था, पूरा सब कुछ डिटेल बताते हैं, सूर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण सब कुछ पहले से था। ये चीज़ें थी। खैर, तो इससे हम जोड़ घटाना ये सब करते थे, इस तरह का अबैकस था। उसके बाद नेपियर्स बोन नाम का एक कंप्यूटर ही समझ लो दुनिया में आया, कैलकुलेटर सब था, ये सब कैलकुलेटर के काम करते थे। देखो इसको इस तरह से बना रहा था। बोन का मतलब होता है हड्डी, इसमें हाथी का दांत लगा देते थे। और नेपियर्स इसके फाउंडर थे भैया, जॉन नेपियर्स। जॉन नेपियर्स ने इसको जब फाउंड किया, इसलिए उन्होंने नेपियर्स बोन इसका नाम रख दिया। तो ये उन्नीस पंद्रह सौ पचास से सोलह सौ सत्रह के समय की बात है, ये जब चलता था, सोलहवीं शताब्दी पंद्रहवीं शताब्दी के आसपास की बात ही है। ये दोनों की बात है, जो दोनों कहानी हो, अबैकस हो या फिर ये हो। नेपियर्स बोन एक गणना करने योग्य उपकरण है, इसे चलाने के लिए हाथों का उपयोग किया जाता था, बिना वैसे चलेगा जाए देखें एकदम अबैकस की तरह ही कुछ चलता था ये, ठीक है। तो जॉन नेपियर द्वारा ये बनाया गया था। ये सब चीजें, ये सब चीजें आपको मिल भी जाएंगी, तो जानना चाहिए इतना डेट थोड़ा सा हल्का सा मालूम हो, पंद्रहवीं शताब्दी सोलहवीं शताब्दी, बस इतना ही। डेट एकदम इतना नहीं पूछोगे इतना डेट बताओ तारीख बताओ, ऐसा नहीं पूछता ये सब चीजें, क्योंकि उस समय खुद, खुद क्लियर नहीं होता इन लोगों को, ये तो गेस करके बताते हैं उस समय ऐसा हुआ था।
पैस्कलाइन एक मार्केट में आता है दुनिया में, पहले अबैकस हो गया, नेपियर्स बोन हो गया, फिर पैस्कलाइन हो गया। पास्कल, ब्लेस पास्कल नाम के एक वैज्ञानिक थे, इंजीनियर थे, उन्होंने क्या किया, 1942 से 44 के समय की बात है, वो उन्नीस सदी पहुंच गए हम लोग। अब अब आ रहे हैं एडवांस मॉडर्न जमाने में। हालांकि इससे पहले भी कुछ काम हुए तो वो भी मैं आपको बताता हूं। तो एक कैलकुलेटर का आविष्कार हुआ था, पैस्कलाइन जिसका नाम रखा है, इसको अर्थमेटिक मशीन भी कहते थे और पास्कल्स कैलकुलेटर भी कहा जाता था। तो ये कैलकुलेटर की बात समझ लो अभी तक हो रही है। कंप्यूटर क्या होता है पता है? कंप्यूटर भी एक कैलकुलेटर है, मोबाइल है, सब कुछ कंप्यूटर ही है, सबको कंप्यूटर ही हम बोलते हैं। ऐसा नहीं कंप्यूटर का मतलब वही जो डेस्कटॉप रख दो, कीबोर्ड रख दो, माउस रख दो, वही कंप्यूटर है, ऐसा नहीं है। जो कैलकुलेटर है वो भी कंप्यूटर है, जो मोबाइल है वो भी कंप्यूटर है, जो लैपटॉप है वो भी कंप्यूटर है। तो सारी चीज़ें कंप्यूटर होती हैं जो इलेक्ट्रॉनिक हो और हमारा काम आसान बना देती हो। उसके बाद आती है बात डिफरेंस इंजन की। ये अठारहवीं सदी की बात है। डिफरेंस इंजन ये सबसे वेल मेरे नज़र में या सब दुनिया की नज़र में, भाई सबके नज़र में ये सबसे बेस्ट कंप्यूटर हुआ करती थी अपने ज़माने में जब ये शुरू हुई। ये सब अभी तक जो सुन रहे थे ना, ये सब कंप्यूटर नहीं था असली। तो ये सबसे डिफरेंस इंजन जो था उसका नाम भी डिफरेंस इंजन रखा। कौन? चार्ल्स बैबेज ने। चार्ल्स बैबेज नाम के एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने डिफरेंस इंजन का आविष्कार 1822 तक पूरा कर लिया था। 20 से इसका शुरू किया था, 20 से 22 के बीच की बात है ये। तो डिफरेंस इंजन ऐसे हो, देखो बड़ा सा एक तरह का प्रिंटर था ये, <laughs> वैसे कंप्यूटर नहीं था, एक तरह का प्रिंटर था। भाई ये बताओ, जब कोई चीज आप ऐसे लिख रहे हो ए बी सी कुछ भी, हाथों से लिखा हुआ चीज होता था उस जमाने में, तो एक आदमी निकल के आता है जो हाथों से लिखने के बजाय बढ़िया कंप्यूटराइज आपको प्रिंट आउट दे रहा है, तो मायने रखता है ना। उस समय की बात थी क्योंकि टेक्नोलॉजी कुछ नहीं थी। तो ये बनाया जब चार्ल्स बैबेज ने डिफरेंस इंजन, तो काफी चर्चा हुई, छाप के दे देता था ये, देखो भाप द्वारा चलता था ये, और सेट्स की गणना करने और उसकी हार्ड कॉपी बनाने में योग्य थी ये। गणना तो करता करता हार्ड कॉपी भी बना देता, प्रिंटर भी निकाल देता था ये। चार्ल्स बैबेज को कंप्यूटर का पिता इसीलिए कहा जाता है। फादर ऑफ कंप्यूटर किसे कहा जाता है? याद रखना, इसी बंदे को कहते हैं father of computer, Charles Babbage. अगर पूछे फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर, आधुनिक कंप्यूटर, तो आप करना बिल गेट्स का नाम, ठीक है, नहीं तो इसका करना। उसके बाद ये भाई लिखा गया है, गणितज्ञ था, दार्शनिक था, आविष्कारक, मैकेनिकल इंजीनियर था। उसके बाद प्रोग्रामर। अब ये देखो, डिफरेंस इंजन के बाद 1837 में first modern computer analytical engine के बारे में इसने सोचा।
किसने? चार्ल्स बैबेज ने सोचा, बनाया, मतलब शुरू किया बनाना। Basic flow control, integrated memory भी डालने की बात उसमें हुई, एलू अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, मतलब एकदम आज के समय वाला कंप्यूटर उसने पहले ही सोच लिया, विचार कर लिया अपने माइंड में कि ऐसे बनाऊंगा मैं, और बनाना शुरू भी कर दिया। हालांकि बन नहीं पाया वो पूरा, क्योंकि कह रहा है पैसे की कमी कारण चार्ल्स बैबेज मशीन पूरा नहीं हो पाया। और समय के साथ भाई सब हर किसी को जाना होता ना इस दुनिया से, चला भी गया, तो पूरा नहीं हो पाया। तो एक लेडीज थी, एक फीमेल थी, जिसका नाम अगस्ता अडा बायरोन था, बाद में इसका नाम अडा लवलेस हो गया। ज्यादातर नाम यही सुनने मिलता है आपको, अडा लवलेस। कहते हैं दुनिया का क्वेश्चन आता है कि दुनिया का पहला, मतलब पहली फीमेल प्रोग्रामर कौन थी? यही थी अडा लवलेस। इसने क्या किया, ये जो एनालिटिकल इंजन था इसको पूरा किया, जो काम बच गया था। इसका बेटा भी था, मान लो जैसे चार्ल्स बैबेज का बेटा भी था मदद करने में, लेकिन यही मुख्य थी इसकी। इसी लड़की ने, अभी लड़की क्या उस समय, मतलब लड़की अभी तो है नहीं इस दुनिया में, ये भी कब की बात है, अठारह सौ सैंतीस चालीस की बात है। तो इसने उसको पूरा किया अडा लवलेस ने। ये बात माइंड में रखे रहना आपको। अब दोस्तों वहां तक तो ठीक था, फिर जन्म होता है हरमन हेलोरिथ नाम के एक बंदे का। ये देखो नाम लिखा है यहां पे, हरमन हेलोरिथ। और ये इंजीनियर हु-, हुआ करते थे एक भैया। ये साहब 1890 में एक हेलोरिथ टेबुलेटिंग मशीन बनाया, जिसका नाम टेबुलेटिंग मशीन रखा। पहले ही हेलो, हेलो, अपने नाम से हेलोरिथ, हेलोरिथ टेबुलेटिंग मशीन किया, लेकिन इसका नाम मेन था टेबुलेटिंग मशीन। देखो किस तरह से एक कंप्यूटर जैसा थोड़ा थोड़ा लगने लगा था ये, लेकिन था नहीं एकदम, आज के समय मत सोच लेना। यह इलेक्-, इलेक्ट्रॉनिक थी, इलेक्ट्रोमैग्नेट कह रहा है मशीन थी। इसमें डेटा को पंच कार्ड पूछेगा, पंच कार्ड का फाउंडर कौन था, तो भैया कौन था, हरमन हेलोरिथ था। बराबर एग्जाम में आता है हरमन हेलोरिथ के बारे में। पंच कार्ड किसने बनाया, हरमन हेलोरिथ ने बनाया। टेबलेटिंग मशीन किसने बनाया, हरमन हेलोरिथ ने बनाया। और इतना ही नहीं, इतने के बाद उपयोग 1890 में अमेरिकी जनगणना में भी हुई थी। ये भी आपको मालूम होना चाहिए। जैसे कभी-कभी क्या होता है, थ्योरी लिखनी पड़ जाती है o level में, खास करके ट्रिपल सी में तो ऐसा नहीं होता, लेकिन तो आपको ये मालूम होना चाहिए थोड़ा-थोड़ा इन सब के बारे में जो मैं बता रहा हूँ, इसलिए ध्यान से समझना और पीडीएफ आप ले लेना, नोट्स बनाते चलना अच्छे से, तो आपको अच्छे से तैयार रहेगा। अच्छा ग्रेड आपको एस ग्रेड लाना है तो भैया बढ़िया मेहनत करते रहना मेरे साथ, ठीक है। फिर हरमन टेबुलेटिंग मशीन कंपनी का स्थापना कर दी, उसका नाम टेबुलेटिंग मशीन था कंपनी का। फिर इसने क्या किया, बाद में उसका नाम बन गया आईबीएम इंटरनेशनल बिजनेस मशीन के रूप में जाना गया, विलय हो गया।
और आज के समय आईबीएम पूरी दुनिया में बहुत फेमस है। आईबीएम का फुल फॉर्म पूछेगा तो इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। 1911 में, हालांकि ये बाद में इसका नाम 1924 के आसपास, ये 1924-25 में इसको आईबीएम नाम से रजिस्टर्ड किया गया कंपनी को, लेकिन पहले कुछ जो, जो भी नाम हो तो आईबीएम यहीं से शुरू 1911 में ही हो गई थी। पहले इसका नाम टेबुलेटिंग मशीन के नाम से चलता था, फिर आईबीएम हो गया। आईबीएम का फाउंडर भी पूछे तो यही बंदा था। काफ़ी आज देखो आईबीएम बहुत आगे है कंप्यूटर की दुनिया में, आप लोग जानते होंगे। फिर उसके बाद दोस्तों समय बीता तो मार्क वन नाम का एक कंप्यूटर बना जिसको मतलब काफ़ी अच्छा था। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर थे होवर्ड एकिन। होवर्ड एकिन ने भैया क्या किया, मशीन को विकसित किया जिसका नाम बनाया मार्क वन। हालांकि वो बन नहीं पाया, सोचा विचार बनाया, तो इसने ये हावर्ड एकिन जो थे वो गए किसके पास, आईबीएम के पास, क्योंकि आईबीएस उस समय आईबीएम चल गया था। हेलमर हेलोरित भैया जलवा था, आईबीएम भी जलवा हो चुका था। तो आईबीएम के पास जाते हैं कि साहब हमको, हमने एक प्लान बनाया है मार्क वन का, बहुत अच्छा होगा ये। तो आईबीएम के साथ मिलके दोनों ने एक मशीन बनाई जो कि फुली फंक्शनल मशीन, जो नाम रखा मार्क वन। फिर कुछ दिन बाद मार्क वन का अपडेटेड वर्जन आया मार्क टू, फिर उसके कुछ दिन बाद मार्क थ्री, फिर मार्क फोर, जो कि काफ़ी चर्चा में रहा और चला था उस समय अपने ज़माने में ये कंप्यूटर काफ़ी इस्तेमाल किया जाने लगा। लेकिन समस्या क्या थी ना, बड़े-बड़े कंप्यूटर होते थे उस समय दोस्तों, काफ़ी बड़े-बड़े कंप्यूटर होते थे और उसको उठाने में चार पांच लोग लग जाते थे और उसका महंगा भी होता था, पैसे में बहुत महंगा होता था उस समय की बात है। तो ज़्यादा लोग खरीद नहीं पाते थे, कुछ ही लोग उसको ले पाते थे, बड़े-बड़े कंपनी वाले। बस वो बड़ी-बड़ी एजेंसीज के तक सीमित था कंप्यूटर उस समय। ये जो सब सुन रहे हो ये चीज़ें, ये आम जनता के लिए नहीं था, ये बड़े-बड़े कंपनियों के लिए होता था। फिर एबीसी कंप्यूटर मार्केट में आता है। उसी समय दो, दो पक्के दोस्त थे, एक का नाम था एंटासाफ और एक का नाम था क्लिफोर्ड बेरी। ये दोनों पक्के दोस्त थे, बड़े होशियार भी थे। इन दोनों ने क्या किया, 1945 उसी समय की बात थी, आईबीएम को देख के इन लोग को झटका लग रहा था, हम क्यों ना हम अच्छा काम करते हैं कुछ। इन दोनों ने मिलके एक कम, कंप्यूटर बनाया जिसका नाम रखा एबीसी कंप्यूटर, अपने ही नाम से, जैसे ए से एंटासॉफ और बी से बेरी, ये देखो इसके नाम का बेरी, यही एंटासॉफ बेरी कंप्यूटर इसका नाम रख दिया, अपने ही नाम का एक एक पार्ट जोड़ के एबीसी कंप्यूटर उसका नाम रखा। तो सबसे कहते हैं सबसे पहला इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर जब पूछे आपसे तो कह देना एबीसी कंप्यूटर था। फाउंडर कौन थे उसके, एटनसॉफ क्लिफोर्ड बेरी, ये इसके नाम से ही बना है इनका कंप्यूटर, ये थे। उसके बाद जॉन मुचुली एंड जे प्रेकर ये दोनों भैया बड़े खतरनाक थे।
सुना होगा नाम आपने जरूर। उन्नीस सौ तिरालीस छियालीस, तिरालीस में बनना शुरू हुआ, छियालीस में बनके तैयार हुआ। कौन? इनियाक। इनियाक का फुल फॉर्म होता है electronic numerical integrated and computer. कहते हैं दुनिया का फर्स्ट, ये फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक computer ये बना। अब आपके मन में आएगा कि अगर इलेक्ट्रॉनिक computer ये था तो ये ऊपर वाला क्या है? तो इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल computer. वही समय की बात है, ये एबीसी कम नहीं था किसी से, ये बात जान लेना, एबीसी किसी से कम नहीं था। देखा जाए तो एबीसी इससे पहले बन गया था, इसलिए मैंने बोला कि दुनिया का पहला इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल computer तो एबीसी था, ये सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक था। और फिर उसके बाद यूनिवॉक, इन्हीं दोनों ने बनाया यूनिवॉक नाम से, जिसका नाम यूनिवर्सल ऑटोमेटिक computer था। 48 में शुरू हुआ बनना और इक्यावन में बनके तैयार हो गया। ये पहला कहते हैं डिजिटल computer के रूप में ये जाना जाता है, पहला डिजिटल computer के रूप में जाना जाता है कि बढ़िया से हो गया थोड़ा, मतलब सबसे एडवांस वर्जन बनाया यूनिवॉक के नाम से। खैर आगे बढ़ते हैं। अब यहां तक तो ठीक है, अब यहीं से computer की पीढ़ियां शुरू होती हैं जो आज हम देखते हैं। इसके पहले computer की पीढ़ियां नहीं शुरू हुई क्योंकि उस समय computer बहुत बुरा हाल था मतलब। लेकिन अब यहां से जनरेशन और computer की क्रांति शुरू होती है। फिर उसे कहते हैं पीढ़ियां बनाई गई उसके रूप में, तो जनरेशन के रूप में वो जाना गया। Generation first, second, third, fourth, fifth. Year 40 से 56 मान लेना। देखो मान लेना मैंने क्यों बोला, क्योंकि इसका कोई फिक्स नहीं है डेट की, चलो भैया इतनी डेट को आज से शुरू होता है computer की पहली पीढ़ी, आज से खत्म होता है computer की पहली पीढ़ी, या आज से शुरू होता है computer की दूसरी पीढ़ी, ऐसा कुछ नहीं होता इसमें। ये कभी भी शुरू हो सकता है, मतलब फिक्स नहीं है कोई, ऐसे ही बस मोटा मोटा हिसाब लगा लेते हैं लोग कि यहां से पीढ़ियां शुरू होती हैं। तो 40 से 56 में पहली पीढ़ी मानी जाती है। तो इसमें वैक्यूम ट्यूब यूज किया गया था पहली पीढ़ी में। क्वेश्चन एग्जाम में बराबर पूछता है, तो पहली पीढ़ी में क्या, जितना चीजें मैं बता रहा हूं एग्जाम ओरिएंटेड है, इसको हल्के मत लेना, सब एग्जाम ओरिएंटेड है, आपको बहुत फायदा होगा, इतना जान लेना। और इसमें स्टोरेज डिवाइस के रूप में बात करो तो मैग्नेटिक ड्रम, मैग्नेटिक ड्रम बड़ा, बहुत बड़ा, बड़ा, देखो मैंने आपको पहले बताया कि पहली पीढ़ी में computer बहुत बड़े बड़े होते थे, अच्छे नहीं थे उतने, ना तो फास्ट थे ना तो बड़ी समस्याएं होती थी। तो स्टोरेज डिवाइस के रूप में मैग्नेटिक ड्रम, ना तो इसकी क्षमता ज़्यादा थी और साइज में भी बड़े होते थे, तो दिक्कत ही दिक्कत थी। Batch operating system, batch operating system बहुत स्लो होता था।
ये जो आज देख रहे हो ये सब नहीं था जमाना भैया, स्लो स्लो एकदम काम होता था, पहले आओ पहले पाओ। इसके बारे में पूछता है बैच ऑपरेटिंग सिस्टम की विशेषता क्या है, पहले आओ पहले पाओ। <laughs> उस एक ही एक समय में एक ही काम होता था भैया। और इसमें मशीन लेवल लैंग्वेज यूज किया गया था। मशीन लैंग्वेज मान लो, जिसको लो लेवल लैंग्वेज कहते हैं, लो लेवल लैंग्वेज कहते हैं। और इसमें सिर्फ जीरो और वन होता है। बाइनरी भी इसी को कहते हैं, बाइनरी। ये सब चीजें नोट कर लेना आप लोग, जान लेना। बाइनरी भी इसी को कहते हैं, बाइनरी मतलब जीरो और वन। बाइनरी में सिर्फ जीरो और वन को ही समझा जाता है बस। जैसे पंच कार्ड आपने अभी चर्चा हुई थी, तो पंच कार्ड क्या है, अगर मोटा मोटा समझने चाहोगे आप, तो पंच कार्ड एक पंच करने वाला मशीन थी। जैसे पंच करता, ऐसे कुछ दबाता, ऐसे पंच करता, तो एक में एक ऐसे छिद्र होता था, एक बिना छिद्र के होता था। तो जो छिद्र होता था, जो और जो बिना छिद्र, अगर छिद्र वाला आ जाए तो एक, बिना छिद्र वाला आ जाए तो जीरो। तो बाइनरी में ही पूरा कंप्यूटर बनाया गया है, कंप्यूटर समझा जाता है बाइनरी के रूप में। कंप्यूटर की भाषा हो मशीन लैंग्वेज, इसको बाइनरी लैंग्वेज कहते हैं, मशीन लैंग्वेज। कंप्यूटर मतलब मशीन लैंग्वेज, कंप्यूटर और मशीन एक ही चीज़ है, मैंने आपको बताया। तो कंप्यूटर मशीन लैंग्वेज को ही समझ पाता है बस। ये ये हो गया। उसके बाद दूसरी पीढ़ी में जाओगे, छप्पन से तिरसठ के बीच मोटा मोटा माना, दस दस साल में बढ़ा देना, जैसे ये दस दस, ये दस, आठ, दस, ऐसे ट्रांसिस्टर यूज हुआ था। ट्रांजिस्टर मैग्नेटिक कोर टेक्नोलॉजी, जैसे मैग्नेटिक ड्रम था, ये कोर टेक्नोलॉजी थोड़ा सा एडवांस वर्जन हो गया, मल्टीटास्किंग होने लगा। अब जो एक ही काम एक समय में होता था, थोड़ा थोड़ा अब काम बढ़ने लगा, मल्टीटास्किंग होने लगा, टास्क बढ़ने लगा, ठीक है। और असेंबली लैंग्वेज दूसरी पीढ़ी में यूज हुआ था। देखो क्वेश्चन बराबर ये सब आएंगे, जितना मैं बता रहा हूं ध्यान रखना है। अभी आगे मान लो क्वेश्चन भी आपको बताया जाएगा, इसकी चिंता की बात नहीं है। थर्ड जनरेशन चौंसठ से इकहत्तर के बीच लगभग माना जाता है। इसमें आईसी चिप यूज हुआ था। आईसी मतलब इंटीग्रेटेड सर्किट, आईसी मतलब इंटीग्रेटेड सर्किट इसको बोलते हैं, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। इंटीग्रेटेड सर्किट जो थी दोस्तों, ये कब यूज हुआ था? थर्ड जनरेशन में यूज हुआ था। और इसी जनरेशन इंटीग्रेटेड सर्किट का मतलब क्या होता है, जैसे इसके पहले आपने देखा यहाँ पे ट्रांजिस्टर यूज हुआ, तो ये जो था ना, ये सिलिकॉन सेमीकंडक्टर चिप इसका नाम रखा गया, सिलिकॉन सेमीकंडक्टर चिप। ये एलएसआई जो होता है ना, लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, मतलब ये लार्ज नंबर ऑफ जो ट्रांजिस्टर आपने अभी सुना, इस जैसे एक ट्रांजिस्टर जितनी तो औकात होती थी, ये जो आईसी थी ना, इसकी हजारों ट्रांजिस्टर जैसी औकात होती थी, पावर होती थी, कैपेसिटी होती थी, मतलब बहुत मल्टी, इसलिए लार्ज स्केल में ये बना बढ़ा। तीसरी पीढ़ी में ही एलएसआई का प्रयोग होने लगा था, लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, समझ रहे हो। और चौथी पीढ़ी में VLSI, very large scale integration. ये क्या है large scale integration, very large scale integration मतलब बहुत ज्यादा संख्या में ये जो अभी ट्रांजिस्टर आपने पढ़ा उसको हजारों में कन्वर्ट हो गया ये, फिर उसके बाद हजारों ये जो आईसी था वो हजारों में कन्वर्ट हो गया, माइक्रो प्रोसेसर का नाम दिया गया उसको, जिसको वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन कहते हैं। फिर आते आते पांचवें पीढ़ी में यूएलएसआई होगा, जिसको अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन कहते हैं, और इसमें एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का नाम दिया गया इसको मोटे तौर पे। अब ये, ये अलग चीज है और ये अलग चीज है, आपको ध्यान रखना है। V, ULSI, VLSI, micro processor और सिलिकॉन सेमीकंडक्टर हो या आईसी हो या एलएसआई, ये सब आपको एकदम अच्छे से पता होना चाहिए। खैर मैग्नेटिक कोर बन गया आपका मेमोरी कार्ड जो था, उसके बाद सेमीकंडक्टर, ये सब चौथी पीढ़ी में आ गया आपका। ऑप्टिकल डिस्क पांचवी पीढ़ी में, हालांकि ऑप्टिकल डिस्क भी आपका चौथी पीढ़ी में भी शुरू हो गया था। रियल समय काम करने लगा, टाइम सिग्नल जीयूआई आ गया चौथी पीढ़ी में। देखो जो अभी चल रहा है वो चौथा पीढ़ी ही है और पांचवा भी है, ऐसा है ना। कभी दस साल बाद अब देखना कैसे बताते हैं। और ये सारा अगर भाषा की बात करोगे तो उच्च स्तरीय भाषा थर्ड में शुरू हो गया था। पहले में निम्न स्तरीय भाषा जिसको मशीन लैंग्वेज बोलते हैं, दूसरी में असेंबली लैंग्वेज, तीसरी में हाई लेवल, चौथ जब हाई लेवल आ गया तो फिर हाई लेवल चलने लगा। तो हाई लेवल में ये कौन कौन सा भाषा है, कोबोल हुआ, फोर्ट्रॉन हुआ, तो इसको हाई लेवल लैंग्वेज बोलते हैं। फोर्ट्रॉन 77, पास्कल, एडीए, कोबोल, ये सब भाषाएं चौथे जनरेशन में यूज हुआ और अभी भी यूज हो रहा है। ये हो गया आपका जनरेशन। अगर बात करें अगर कंप्यूटर के वर्गीकरण का थोड़ा सा हम समझ लेते हैं बस, उसके बाद एंड करते हैं, फिर अगली क्लास में हम पढ़ेंगे। कंप्यूटर का वर्गीकरण जो होता है वो तीन आधार, तीन तरीके से हम उसको बांट सकते हैं। साइज के आधार पर बेस्ड ऑन साइज, कार्य के आधार पर बेस्ड ऑन वर्क, उद्देश्य के आधार पर बेस्ड ऑन पर्पज। तो कार्य आकार के आधार पे जैसे micro computer, mini computer, main frame, super computer, ये सबसे छोटा, फिर इससे बड़ा, फिर इससे बड़ा और ये सबसे बड़ा, कहते हैं आकार के आधार पर। कार्य के आधार पर analogue computer, digital computer, hybrid computer. Hybrid जो होता है इन दोनों का मिक्स वर्जन है, एनालॉग और डिजिटल का। एनालॉग का मतलब होता है जैसे हम लोग वजन करते हैं, वजन मशीन हो गया, टेम्परेचर वाला हो गया, ये सब एनालॉग कंप्यूटर में आते हैं। डिजिटल मतलब जो हम लोग सामान्यतः यूज करते हैं, मोबाइल फोन, लैपटॉप, ये सब, ये मिक्स वर्जन होता है हाइब्रिड। पर्पज, मल्टीपर्पज मतलब जनरल पर्पज हो गया, विशिष्ट जनरल पर्पज कंप्यूटर और स्पेशल पर्पज कंप्यूटर। जनरल मतलब हम लोग जो सामान्यतः यूज करते हैं, स्पेशल मतलब जो बड़ी बड़ी कंपनी, बड़ी बड़ी गवर्नमेंट एजेंसियां यूज करती हैं, बहुत सारी, जैसे इसरो हो गया, डीआरडीओ हो गया, बहुत सारी चीज़ें ये। लेकिन इतने से काम नहीं होगा, आपको डिटेल्ड पढ़ना पड़ेगा। अब इससे आगे तो डिटेल्ड मैं आपको अगली क्लास में बताऊंगा। उम्मीद है कि ये वाली क्लास आपको मजा आया होगा। अगर मजा आया भाई तो लाइक करना, और आगे भी अगर पढ़ना हो तो चैनल जो एप्लीकेशन है वहाँ से सारी क्लासेस आपको मिलेंगी, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हो, अगर आप एप्लीकेशन में पहुंच चुके हो तो अच्छी बात है, आगे भी आप लोग पढ़ना शुरू कर दो। बहुत कुछ आपको सीखने को, जानने को मिलने वाला है भविष्य में। तो बस इस क्लास में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगली क्लास में। कोई दिक्कत हो आप लोग मुझे वो भी बताना, ठीक? कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत क्या है क्या नहीं है, सब कुछ मुझे बताना। बस मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।